तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, फिलहाल Yaoyao, जाओ वगैरह बेसमेंट के लिए बढ़ चुके थे, पर यहाँ पर इन्हें जेनेसिस रूम्स की बाउंड्री मिलती है। अब आगे, और फिलहाल ये लोग कंफ्यूज थे कि अंदर कैसे जाएंगे, क्योंकि Yaoyao भी बोल रही थी इसे पार करना ऐसे असंभव है। फिलहाल ये अपने यूनिवर्सल बैग में से एक ब्लैक जेड टाइटल निकालती है, जो कि इन लोगों ने डेविल प्रिजन सिटी में खरीदा था, यानी कि जाओ युवान ने। और तब इस लड़की ने कहा भी था कि समय आने पे तुम्हें पता चल जाएगा। और फिलहाल Yaoyao सभी को थोड़ा पीछे कर देती है और इस चीज को यहाँ पे ट्राई करती है, पर जाओ युवान ये नहीं हटता है क्योंकि मास्टर हे ने इसे कहा था और यहाँ पर Yaoyao को खतरा हो सकता था। और फिलहाल Yaoyao ये जो दूसरा वाला ब्लैक जेड टाइटल था इसके रूम्स को एक्टिवेट कर देती है और आसपास के बाउंड्रीज में भी फिलहाल अब चेंजेस होने लगे थे। और इस समय जो बाउंड्री था मन वो एक्सप्लोड कर जाएगा, हालांकि कुछ समय तक चलता है, फिर वो जो बाउंड्री था वो शांत हो जाता है और बीच में एक रास्ता बन जाता है। अब जाओ युवान इस ब्रॉन्ज डोर को खोल देता है और तीनों अंदर निकल जाते हैं, क्योंकि साथ में अभी भी सुई हुए थी। और यहाँ पर इन्हें कई सारे बैटल पपेट्स देखने को मिलते हैं। जाओ युवान इन्हें देखकर एक्साइटेड था, ये शायद दस हजार के आसपास होंगी, पर Yaoyao बताती है कि फिलहाल तुम्हारे पास उतनी एबिलिटी नहीं है कि तुम इन्हें कंट्रोल कर पाओ। और युवान सोचता भी है कि बाद में फादर को इसके बारे में बता देगा ताकि वो लोग इन पपेट्स को कंट्रोल कर पाएं। पर जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं इन्हें यहाँ पर सामने में एक फिगर देखता है जिसकी बॉडी पर कुछ स्कार्स थे और आंखें मानो लाल हो, और इन्हें ये सब चीज़ें एक स्क्रीन पे दिख रही थी। और ये बंदा बोलता है कि हमारे सैक्रेड रेस का, याद रखना गाइस, सैक्रेड रेस यानी कि एविल क्लैन का एक बंदा यहाँ पे मारा गया है, तो मैं इस पूरे एरिया को डेड जोन में बदल दूंगा। और इस समय आसमान से लाइटनिंग वगैरह गिरती है, पूरा प्लेस ही ये जो था ये खंडहर में बदल जाता है। अब जब युवान को समझ में आ चुका था कि इतना बड़ा सेक्ट ये कैसे डिस्ट्रॉय हुआ था, क्योंकि उस बिजली से बस ये वाला सेक्ट डिस्ट्रॉय नहीं हुआ था बल्कि आसपास के जो भी सेक्ट थे सभी डिस्ट्रॉय हो गए थे। और जाओ युवान हो या सू युवे, ऐसा पहली बार इन्होंने रूथलेसनेस देखा था। और इस समय जो Yaoyao के पास वो नाइन कलर का लोटस फ्लावर था, पेंडेंट वाला, उसमें हल्का सा फ्लक्चुएशन भी होता है। जाओ युवान फाइनली बोलता है यार क्या ही मतलब बुरे लोग हैं ये, इनका एक बंदा यहाँ पे मारा गया था और इन्होंने पूरा एक कंट्री डिस्ट्रॉय कर दिया था। और जाओ युवान भी सोचता है यार ये सैक्रेड रेस ये है क्या एक्चुअली, और ये लोग कितने पावरफुल है। अब इस दौरान युवान Yaoyao को मानो जगाता है, मतलब ये एकदम से खो चुकी थी, क्योंकि इस समय के लिए Yaoyao की आंखों मानो आंखें जो थी वो आइस की तरह हो चुकी थी। अब फिलहाल जाओ युवान यहाँ पर एक सेकंड जेड था उसे ये खोलता है और इस वाले बॉक्स में से एक ब्लैकिश वाइट ऑरा निकलती है और जाओ युवान अपने जुआन ब्रश से इस पर अटैक कर देता है। हालांकि इसे ये ब्लॉक कर देता है, पर ये जो ऑरा थी तुरंत ही यूवे की तरफ बढ़ जाती है और जब तक ये चिल्लाता है यूवे तब तक सावधान हो पाए। ये ऑरा यूवे के करीब थी और फिलहाल ये ऑरा इसके आईब्रोज के बीच में एंटर कर जाती। जाओ युवान आगे बढ़ता है पर तभी यूवे बोलती है कि मैं ठीक हूँ।
और Yaoyao भी बोलती है कि फिलहाल अपने की ड्वेलिंग को चेक करो। और ये लड़की फिलहाल जब अपने की ड्वेलिंग को रिलीज करती है तो इसके ऑरा के आसपास एक ब्लैकिश वाइटिश ऑरा को देखा जा सकता था जो कि एक स्वॉर्ड का शेप ले रहा था और उस पर लिखा हुआ था Yanming Sword. हालांकि स्वॉर्ड की जो ऑरा थी बहुत कम थी। यूए भी हैरान थी, मतलब इसके ऑरा में एक स्वॉर्ड आ चुका था। और Yaoyao बोलती ये जो भी वेपन है ये हेवनली लेवल का कोई जेनेसिस वेपन होगा। अब यूए यहाँ पे थोड़ा नर्वस फील करती है और जाओ युवान से कहती क्या मुझे इसे बाहर निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा ट्रेजर था, इससे जाओ युवान वगैरह को काफ़ी मदद मिल सकती थी। पर Yaoyao बताती है जो भी वेपन हेवनली लेवल पे पहुंच चुका हो उसका अपना खुद का दिमाग होता है और वो खुद ही अपने मास्टर को चुनता है। और उसने शायद तुम्हें इसलिए चुना क्योंकि तुम्हारे की ड्वेलिंग में यिन और यांग दोनों एट्रीब्यूट है, तो कोई फायदा नहीं है, जाओ युवान उसे सबड्यू कर भी नहीं पाएगा। और जाओ युवान भी कहता है यार इसमें तुम्हारी ब्लेसिंग है, मैं क्या करूंगा। और जाओ युवान इससे कहता है क्या तुम इस Yanming Sword को बुला सकती हो ताकि हम इसे देख पाए। यूवे ट्राई करती है पर यह स्वॉर्ड ये बाहर नहीं आता है, मानो फिलहाल ये सो चुका हो। और फिलहाल जाओ युवान ये थर्ड वाले जेड बॉक्स की तरफ बढ़ता है और जैसे इसे खोलता है इसमें से एक सिल्वर बॉल यहाँ पे देखने को मिलता है। Yaoyao देखती है कि ये जो लिक्विड था सिल्वर कलर का जो कि बॉल के शेप में था, इसमें कई सारे जेनेसिस रून्स थे। अब जाओ युवान पूछता है यार इसका फंक्शन क्या है। Yaoyao फिलहाल इसे देख रही थी और फिलहाल इससे कहती है कि अपने ब्लड का एक बूंद इस पे गिराओ। जाओ युवान इस पे अपना एक ब्लड ड्रॉप गिरा देता है और जैसे ऐसा ये करता है ये जो बॉल था एक आर्मर में बदल जाता है। और Yaoyao ये इसे देखकर काफी आश्चर्यचकित होती है। ये बताती है ये बैटल आर्मर नहीं है क्योंकि ये जो आर्मर था पूरी बॉडी को कवर कर सकता था, ये एक बैटल पपेट है। और Yaoyao कहती ये जो बैटल सेक्ट था ये सच में काफी हाई लेवल के थे कि इस प्रकार का पपेट बना पाए। और ये पपेट ये वाला जो है फिलहाल ये अकेले काम नहीं करता है बल्कि इंसान के साथ फ्यूज हो सकता है और उसे सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। और जैसे जैसे इंसान बढ़ेगा वैसे वैसे इसके पावर को भी बढ़ाया जा सकता है, यानी कि ये फ्यूज हो सकता है। और Yaoyao बोलती है कि फिलहाल इसे टच करो और जाओ युवान जैसे इसे टच करता है ये जो आर्मर था ये पहले जैसा फिर से लिक्विड में बदलने लगता है और धीरे धीरे युवान की बॉडी पे चढ़ने लगता है और उसके बाद फिर से ये लिक्विड सॉलिडिफाई होके वो आर्मर का शेप लेने लगता है। मतलब एकदम एडवांस टेक्निक थी जैसा कि अपना आयरन मैन यूज करता है। और जाओ युवान बोलता भी है कि मैं एक टेरिफाइंग पावर फील कर सकता हूँ, यानी एक तरह से दोनों हारमोनी में एकदम फ्यूज हो चुके थे। जाओ युवान ये एक कदम आगे बढ़ता है, जमीन पे थोड़ा बैठता है और एक पंच जमीन पे दे मारता है और इस एक पंच से पूरा ये जो अंडरग्राउंड पैलेस था ये पूरा हिल जाता है। नीचे में क्रैक्स भी आ चुके थे जो कि चारों तरफ फैलने लगते हैं। ये भी काफी खुश था, ये पंच आराम से एक अल्फा वर्जन के एक्सपर्ट को भी हिला सकता था। पर इस दौरान ये एक पेन भी फील करता है इसके आईब्रोज में और बॉडीज में। अब इसे देखकर Yaoyao थोड़ी चिंतित हो जाती है और साथ में सू यूवे भी। और Yaoyao बताती है फिलहाल ये इसको यूज करने के लायक नहीं है क्योंकि अगर ये यूज करेगा तो जो इसकी स्पिरिट है वो तुरंत ही वीक हो सकती है। फिलहाल ये उस लेवल पे नहीं है। और जाओ युवान ये कुछ घंटों के लिए कोमा में चला जाता है और जब ये जगता है तो ये हैरान था कि मुझे क्या हुआ था। Yaoyao फिलहाल इसे वार्निंग देती है कि बैटल पपेट अभी तुम उस लेवल पे नहीं हो तो इसे फिलहाल यूज मत करना, नहीं तो तुम्हारा स्पिरिट भी डिस्ट्रॉय हो सकता है। जाओ युवान भी कहता है तुम्हें पहले बताना चाहिए था। Yaoyao कहती है क्या तुमने पूछा था? और युवान कहता है कि Yaoyao ये तुम्हें नहीं लेना चाहिए, पर यह बताती है तुम्हारा ब्लड इससे फ्यूज हो चुका है तो मैं फिलहाल कुछ नहीं कर सकती। और Yaoyao कहती है हाँ लेकिन तुम मुझे समझने के लिए दे सकते हो, मैं फ्यूचर में इसके जैसा एक बना सकती हूँ। और जैसा कि Yaoyao ने इसे बताया था, जाओ युवान को अपने स्पिरिट को कॉर्पोरल रियल्म पे लेके जाना पड़ेगा, तब जाकर के ये इसे इसके फुल पावर को यूज कर पाएगा। फिलहाल जो इसके स्पिरिट का पावर था वो मिड इल्यूजनरी लेवल पे था, और जिन्हें जिन्हें भी ये पावर लेवल के बारे में जानना है दूसरे चैनल पे मैंने Video डाला हुआ है तो जाके देख सकते हो। जाओ युवान फिलहाल इसे एक नाम देता है सिल्वर शैडो, और जैसे ये नाम ये बोलता है वो जो सिल्वर बॉल था, मतलब अब ये बॉल के रूप में चेंज हो चुका था, उसमें से ग्लो बाहर निकलता है और फिलहाल जाओ युवान इसे अपने यूनिवर्सल बैग में रख लेता है। फिलहाल ये तीनों जो भी चीजें चाहिए थी वो मिल चुकी थी, बाकी चीजें भी ढूंढते हैं पर इन्हें कुछ मिलता नहीं है और ये बाहर आ चुके थे। अब इन्हें बाहर आता देख कांगलांग लूटी एशियान ये लोग काफी खुश थे। खुशी अगर किसी को नहीं थी तो वो वैनम किंग था, पर फिलहाल ये कुछ कह नहीं सकता था। और जाओ युवान इस समय वैनम किंग से कहते हैं कि याद रखना कि इसके अंदर कोई एंटर ना करे। और फिलहाल जाओ युवान और बाकी लोग डिस्कस करते हैं, खास करके जनरल लूटी एशियान, कि मेरे हिसाब से अब जो की मैनर वाले हैं वो अटैक करने का प्लान कर रहे होंगे। और जाओ युवान ये वे कांगलांग से भी कहते हैं कि उम्मीद है आप हमारी मदद करेंगे की मैनर को एलिमिनेट करने में। वे कांगलांग ये हमें सर हिलाते और कांगलांग खुद ही समझ रहे थे कि वो जो लड़की है हरे कपड़ों में यानी Yaoyao, उसके पास एक बीस्ट भी है जो इनके लेवल पे है, और वो लड़की शायद शायद खुद भी इन्हीं के लेवल पे है, बस अपने जेनेसिस रूम्स के दम पर। फिर ब्लैक वेनम किंग भी आ चुका था, लूट येशान तो थे ही, और कांगलांग खुद अब ज्वाइन कर चुके थे, और ये पावर की मैनर से कहीं ज़्यादा था। और कांगलांग कहते भी हैं कि योर हाइनेस आप टेंशन मत लो, वैसे भी मैं जाओ एम्पायर का ग्रेट जनरल हूँ, तो ऐसे मौके पे पीछे कैसे हट सकता हूँ। जाओ युवान भी इन्हें ग्रीट करता है और कांगलांग कहते भी हैं कि फिलहाल मैं आपके साथ जाओ सिटी चलने वाला हूँ, योर मैजेस्टी से मुझे मिलना भी है। और तब तक पीछे से किंग किंग जो है हमारी आर्मी को तैयार कर चुकी होगी और जब भी हमें अटैक करना होगा हम की मैनर पे कर देंगे। जाओ युवान भी काफ़ी खुश होता है और ब्लैक वेनम किंग को भी ये लोग यहाँ से लेके जा रहे थे। इधर कुछ दिन बीत जाते हैं और ग्रेट जाओ सिटी और साथ में की मैनर दोनों को दिखाया जाता है, खास करके की युवान को जो कि इस समय गुस्से में अपने चाय को फोड़ चुका था। इनके सामने में की लिंग ये नील डाउन था और पूरी कहानी सुना चुका था कि की हाओ मारा जा चुका है जाओ युवान के द्वारा।
फायर स्पिरिट ग्रेल ये भी इनके हाथों में नहीं लगा। और वो लड़की जो थी Yaoyao और टुनटुन बीस्ट के बारे में भी ये बताता है। खास करके टुनटुन का नाम सुनकर ये लोग हैरान थे कि ऐसा भी बीस्ट हो सकता है क्या। और किलिंग कहता है कि मैं जो भी कह रहा हूँ वो सब सही है। और किलिंग कहता भी है कि रॉयल क्लैन का पावर फिलहाल अब काफी बढ़ चुका है, क्योंकि उनकी टीम में वे कांगलांग भी एंटर कर चुका है और शायद वो लोग जाओ सिटी में कभी भी एंटर कर सकते हैं। पर की युवान को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता कि ऐसा पावर मुझे एक साल पहले डरा सकता था जाओ सिटी का, पर अब नहीं, क्योंकि वो क्लैन वालों ने यानी वो एम्पायर वालों ने इन्हें पहले कुछ सपोर्ट भेज दिया था। वो फैमिली का जो क्राउन प्रिंस था उसे जाओ युवान हमेशा से पसंद नहीं था, क्योंकि जाओ युवान के वो ड्रैगन ब्लेसिंग्स के कारण ही तो ये बढ़ रहा था। और फिलहाल ये गुस्से में कहता भी है कि जाओ युवान तुम कुछ दिन जिंदा रह सकते थे, पर तुमने मेरे बेटे को मारा है, तो तुम्हारी फैमिली और तुमको साथ में दफन करूंगा। इधर अगले दिन की सुबह होती है, जाओ युवान अपने ग्रुप के साथ अब जाओ सिटी में एंटर कर चुका था और इन्हें एक न्यूज़ मिल भी जाता है कि जो की मैनर है अब वो अपना खुद का एक की एम्पायर बनाना चाहता है। एक तरह से ये रेबेलियन था और इस समय पूरा जाओ एम्पायर ये लोग शॉक्ड थे। और फिलहाल रॉयल पैलेस को दिखाया जाता है जहां पर जाओ किंग इनका चेहरा गुस्से से लाल पीला हो रहा था। इनके आसपास फिलहाल इनके जो मिलिटेंट ग्रुप के लीडर्स वगैरह थे ये लोग भी बैठे हुए थे। और ये सब इसलिए हो रहा था क्योंकि इनका रॉयल क्लैन समय के साथ डिक्लाइन होते जा रहा था। और सबसे बड़ा रीजन था ग्रेट वू एम्पायर जो कि की क्लैन को सपोर्ट करता था। और इनके मिलिटेंट ग्रुप का एक बंदा बोलता भी है कि योर मैजेस्टी की फैमिली वाले काफी स्ट्रांग हो चुके हैं और हमें शांति से उन्हें बात करना चाहिए, नहीं तो कोई कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। अब ये बंदा जिसने बोला था ये था लियू हाओ। लियू हाओ मतलब वो लड़की जो लियू जी है उसका फादर। जाओ किंग स्माइल करते हैं कि ली हाओ तुम ये कह रहे हो कि मैं उससे फाइट ना करूं बल्कि भीख मांगू मेरे ही जमीन पे। अब ये सुन करके ली हाओ भी कहता है तो मैजेस्टी आपको भरोसा है कि आप किंग की को एलिमिनेट कर पाओगे क्योंकि उनके पास वो एम्पायर का भी सपोर्ट है। जाओ किंग फिलहाल ये अपने इमोशंस को कंट्रोल कर रहे थे और ये गुस्से में फाइनली कहते हैं मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला हूं, अगर हमारी जान भी जाए तो भी नहीं। सबको समझ में आ चुका था कि ये जो बैटल होगा ये लाइफ और डेथ वाला होगा। लियाओ फिर से बोलता है कि आपकी वजह से बहुत सारे लोग मारे जा सकते हैं और फिलहाल हमें तो ग्रेट जनरल वांगलांग का भी सपोर्ट हासिल नहीं, कांगलांग का। अब इनकी बातों से जो बाकी भी जो मिलिट्री ग्रुप के लोग थे उनका चेहरा उतरने लगता है। पर तभी यहाँ पर एक आवाज आती है कि जैसा मैं सुन पा रहा हूँ ली हाओ के बातों से अगर हम इसके दिखाए हुए रास्ते पे चलेंगे तो वो हमें डेथ की तरफ ले जा सकता है। और यह आवाज थी प्रिंस जाओ युवान की। लोग इसकी तरफ देखते हैं। ली हाओ तुरंत ही कहते हैं कि योर हाइनेस यानी प्रिंस आप काफी यंग हो, आपको ऐसे मैटर्स में नहीं बोलना चाहिए। अब जाओ युवान कहते हैं लगता है कि तुम्हें कि युवान ने कुछ बताया नहीं। ली हाओ भी एकदम लुक बना लेता है कि तुम कहना क्या चाहते हो। जाओ युवान हंस के कहता है आपको पता है कि युवान ऐसा इतना हड़बड़ी में क्यों कर रहा है। ली हाओ कहता है मतलब आप ये कहना कहना चाहते हो कि ये सब आपकी वजह से हो रहा है। प्रिंस युवान हाँ में सर हिलाते हैं और कहते हैं हाँ कि युवान डर रहा है कि मैं जैसे ही वापस आऊंगा उसे भागने का मौका नहीं मिलेगा। अब ली हाओ कहता है नॉनसेंस, जाओ किंग भी सोचने लगते हैं कि यार मेरा बेटा कुछ ज़्यादा एरोगेंट हो रहा है। जाओ युवान यहाँ पर पीछे पलटते हैं और हॉल से बाहर देखते हैं और यहाँ पर कुछ हैवी आर्मर्स को फील किया जा सकता था और एक इंसान अंदर चल के यहाँ पे पहुंचता है और इन्हें देखकर लोग हैरान थे क्योंकि ये थे वे कांगला ग्रेट जनरल, और जाओ किंग को ये ग्रीट करते हैं। ली हाओ अब इसका चेहरा बदल चुका था क्योंकि वे कांगलांग के आने से रॉयल क्लैन का स्ट्रेंथ काफी बढ़ जाएगा। वे कांगलांग फिलहाल यहाँ पर जाओ किंग से माफी भी मांगते हैं कि मैं अपने बच्चे के कारण रॉयल क्लैन को कोई सपोर्ट नहीं कर पाया, पर जाओ किंग भी फिलहाल इमोशनल हो जाते हैं और इनको समझाते हैं। अब इसके बाद एंट्री होती है वैनम किंग की। इससे देखकर तो लोगों के हक्के पक्के उड़ जाते हैं कि वैनम किंग ये कैसे तैयार हो गया। यही तो मेन मैटर था वे कांगलांग के यहाँ से जाने का, और ये खुद अल्फा स्टेज का बंदा है। जाओ युवान फिलहाल यहाँ पर ली हाओ की तरफ देखते हैं जिसका कि चेहरा ये उतर चुका था और ये कहते हैं क्या हमें अभी भी पीसफुली बात करना चाहिए। और जाओ युवान पूरा मैटर भी बताते हैं कि की हाओ को मैंने मार दिया है। अब इन लोगों को समझ में आ चुका था कि किंग की इतना व्याकुल क्यों है यहाँ से भागने के और अपना एक नया एम्पायर बनाने के चक्कर में। मिनिस्टर से यही सोच रहे थे यार इसने किया कैसे, वो काम जो खुद एम्परर नहीं कर पा रहे थे इस प्रिंस ने कर दिखाया। ली हाओ को काफी बुरा लगता है कि अपनी बेटी का जो रिश्ता था इसी ने जानबूझ के तोड़वाया था कि रॉयल क्लैन तो डिक्लाइन हो रहा है, प्रिंस तो क्रिपल है, पर अब इसे समझ में आ रहा था कि शायद इसने गलत किया था। और जाओ किंग भी अनाउंस करते हैं कि आज से हम बैटल प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं और ये आदेश भी देते हैं कि ली हाओ ये अपने रेजिडेंस से बाहर नहीं निकलेगा। ली हाओ समझ चुका था कि इसे ये लोग सील कर रहे हैं क्योंकि मालूम था कि की फैमिली को सपोर्ट करता है। धीरे धीरे हॉल खाली हो जाता है और यहाँ पर जाओ किंग और जाओ युवान बसते हैं और जाओ किंग यहाँ पे काफी इमोशनल थे और जाओ युवान भी इनसे कहता है वैसे भी ये एम्पायर मेरा ही है और मैं इसके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। इतने सालों से आप बर्डन को उठा रहे हो, अब शायद मेरी बारी। और फिलहाल ये लोग बातें करते हैं कि वो एम्पायर का उन्हें सपोर्ट है, मुझे कुछ न्यूज़ भी मिला है। और जाओ किंग इस दौरान कहते हैं लेकिन हमें टेंशन की जरूरत नहीं है क्योंकि अब हमारे पास तीन लोग हैं जो अल्फा लेवल के एक्सपर्ट हैं, यानी एक ये, एक अपने जनरल और तीसरा वो ब्लैक वैनम किंग। पर जाओ युवान हंस के कहते हैं वैसे हम पांच हैं। अब जाओ युवान इन्हें टुनटुन और Yaoyao के बारे में भी बता ही देता है। खास करके टुनटुन के बारे में सुनकर ये हैरान थे कि वो छोटा सा बीस्ट इतना ज़्यादा पावरफुल है। जाओ किंग कहते भी है कि यार वो बच्चे Yaoyao वो हमारे क्लैन के लिए वरदान है, मौका मिला तो पक्का मैं उसे रीपे करूंगा। जाओ युवान हंस के कहता है अगर आपको वो रीपे करना ही है तो अच्छे जो उसे जो अच्छे अल्कोहल्स हैं वो दे दो, वो पक्का खुश हो जाएगी। जाओ किंग हंसते हुए कहते हैं कोई नहीं मैं दे भी दूंगा। इधर जाओ युवान यहाँ से बाहर निकलता है और मनी मन सोच रहा था कि उस समय तो मैं छोटा था पर मेरा जो भी लॉस हुआ है मैं सभी चीज़ों को हासिल करके रहूंगा। समय के साथ वे कांगलांग और ब्लैक वेनम किंग ये अपनी अपनी आर्मीज को लेकर यहाँ पे पहुंच चुके थे। अब जाओ एम्पायर के लोगों को भी थोड़ा भरोसा हो चुका था। वही किए युवान ने भी अनाउंस कर दिया था कि दस दिनों बाद वो अपनी आर्मी को लेकर जाओ सिटी पे अटैक करेगा। जाओ युवान समझ चुका था, लगता है उसे भी वो एम्पायर ने इस बार काफी सपोर्ट किया है।
जाओ युआन यहाँ पे गहरी सांस लेता है और सोचता है कि अब ड्रैगन स्क्रिप्चर को मास्टर करने का समय आ चुका है ताकि मैं ओमनी पाइथन की को कल्टीवेट कर पाऊँ। Yaoyao टुनटुन यहाँ पर बैठे हुए थे और ये भी काफी एक्साइटेड थी कि क्या तुम तैयार हो। जाओ युआन यहाँ पर जो चार पांच चीजें चाहिए थी उन्हें इकट्ठा कर चुका था, जैसे कि heavenly gold marrow, nine underworld black spring crystal, genesis swallowing rock और चौथा था ग्रेड फोर के पाइथन टाइप का स्पिरिट बीस्ट। और टुनटुन जैसे उस क्रिस्टल को देखता है ये भौंकना शुरू करता है क्योंकि उस पपेट को इसने ही मारा था पर जाओ युआन ने इसे छीन लिया था। और साथ में वो जो एंशिएंट ड्रैगन स्क्रिप्चर था उसके प्रेशर के कारण, क्योंकि जो बोन निकालता है जाओ युआन उससे भी टुनटुन थोड़ा सा डर तो जाता ही है। हालांकि फिलहाल जाओ युआन थोड़ा नर्वस भी था। अब जाओ युआन इसे कल्टीवेट करना शुरू करता है। जैसे उस बोन पे ड्रैगन रिजेंटमेंट पॉइजन टच करता है, एक अलग ही रेजिस्टेंस पावर को फील किया जा सकता था। ड्रैगन बोन पर जो रून्स थे ये और तेजी से चमकने लगते हैं। समय बीतता है और जाओ युआन के फोरहेड पर एक मिस्टीरियस लाइट स्पॉट बन जाता है। हालांकि वो जो पावर था इसके स्पिरिट को डिस्ट्रॉय कर सकता था, पर जाओ युआन क्योंकि वो जो प्रीमल केओस टेक्निक यूज करता था अपने स्पिरिट के लिए, उसकी वजह से ये सुरक्षित था। फिलहाल ये अब इस मेथड को यानी कि ओमनी पाइथन की को कल्टीवेट कर चुका था। तो ड्रैगन स्क्रिप्चर का ये पहला लेवल है जिसे कि हम ओमनी पाइथन की कहते हैं। Yaoyao इसे कंग्रेचुलेट करती है पर साथ में ये इसे वेरी भी करती है कि याद रखना अब तुम कोई दूसरा कल्टीवेशन मेथड चुन नहीं सकते हो। और फिलहाल जाओ युआन अब ड्रैगन ब्रीदिंग मेथड वगैरह यूज करने लगा था। बगल में बैठी Yaoyao इसे प्रोटेक्ट कर रही थी और आसपास के जो जेनेसिस की थी उसे जाओ युआन अब ये एब्जॉर्ब करने लगा था। अब इसके डाउ कोर में यानी जेनेसिस कोर में एक हल्का सा वन पोर टाइप ऑरा यानी भंवर के समान क्रिएट होने लगती है। अब समय था वो जो बाकी जो लिक्विड्स थे उन्हें यूज करने का, जैसे गोल्ड मैरो वगैरह। लास्ट जो जाओ युआन यूज कर रहा था वो ग्रेड फोर के पाइथन का स्पिरिट था। Yaoyao इसे समझाती भी है कि सावधान रहना, जब भी ये मर्ज होगा तो हो सकता है तुम्हारे स्पिरिट को डिवोर करने की कोशिश करे। और जब ये यूज करता है तो वो पाइथन जो था वो हिस हिस की आवाज भी निकालता है। पर जाओ युआन अपने प्रीमियल केओस के थ्रू यानी जो ग्राइंडस्टोन था इसे भी सप्रेस कर देता है। धीरे धीरे ये जो ओमनी पाइथन की मेथड था इसके बॉडी के साथ फ्यूज भी हो रहा था और साथ में टेम्पर्ड। इस दौरान सात दिन निकल चुके थे और इसके बॉडी से, से समय के साथ एक यूनिक ऑरा ये बाहर आने लगी थी। और इन सात दिनों में जाओ किंग, किन यू और यूवे भी देखने आती है, पर फिलहाल क्योंकि ये कल्टीवेशन में था तो इसे डिस्टर्ब नहीं करते हैं। आठवें दिन फिलहाल जाओ युआन अपनी आंखें खोलता है और उसके बॉडी से एक पाइथन ऑरा को फील किया जा सकता था। फिलहाल जाओ युआन के बॉडी से एक गोल्डन ऑरा बाहर निकलती है जिसके ऊपर एक रेड कलर भी मिक्स था और इसके हेड के ऊपर भी एक पाइथन का शेप लेते हुए पाइथन को देखा जा सकता था। तो फर्स्ट लेवल जो था जाओ युआन अब पूरी तरह से कल्टीवेट कर चुका था। और Yaoyao कहती है अब तुम सच में एंशिएंट ड्रैगन स्क्रिप्चर के ट्रू प्रैक्टिशनर बन चुके हो। और दोबारा से ये कहती है याद है ना, इसे तुम रिवर्स नहीं कर पाओगे। और फिलहाल जो जाओ युआन का की का लेवल था वो फिफ्थ ग्रेड का था, और अगर ये सेकंड लेवल को मास्टर कर ले तो इसके की का लेवल बढ़ करके सेवन्थ लेवल पे चला जाएगा। और सेवन्थ लेवल का ग्रेड की ये पूरी दुनिया में भी एक ठीक ठाक लेवल का की माना जाता है। और Yaoyao बताती है कि इसका सेकंड लेवल पहले लेवल से कई गुना ज़्यादा पावरफुल है और डिफिकल्ट भी है मास्टर करना। और थर्ड लेवल मैंने जितना सुना है आज तक उसे बस एक ही बंदा मास्टर कर पाया था। जाओ युआन भी सोचता है जिसने इसका थर्ड लेवल मास्टर किया होगा शायद इस पूरे वर्ल्ड का, इस पूरे वर्ल्ड को टियान युआन वर्ल्ड कहा जाता है, उसके टॉप लेवल एक्सपर्ट्स में से शायद एक हो सकता है। फिलहाल जाओ युआन ये अपने इमोशंस को शांत करता है। अब इधर इसके मम्मी पापा वगैरह आ चुके थे। जाओ किंग ये तो हैरान थे कि बेटे ये जो तुम प्रैक्टिस कर रहे हो ये तो ग्रेड फाइव का की है, जो कि इनके फ्लेम थंडर की से भी ज़्यादा पावरफुल था। कि न्यू तो काफ़ी खुश थी कि आखिर बेटा तो मेरा ही है, और इसके माँ बाप इसलिए खुश थे क्योंकि जाओ युआन अब अपने दम पर ड्रैगन रिजेंटमेंट पॉइजन को सप्रेस कर सकता है। फिलहाल इन लोगों का डिस्कशन किंग की के बारे में होता है और ये लोग डिस्कस कर रहे थे कि किंग की के पास अल्फा ओरिजिन लेवल के एक्सपर्ट्स शायद एक आधी दो ही होंगे, फिर भी वो अटैक करना चाहता है, मतलब वो फुली प्रिपेयर्ड है। और जाओ किंग ने भी पूरा प्लान किया था, अगर ये बैटल हार रहे होंगे तो जाओ युवान वगैरह को यहाँ से निकाल देंगे। दो दिन इधर और बीत चुके थे और जाओ सिटी के आसपास बहुत सारे सोल्जर्स अब ये इकट्ठा होने लगे थे, यानी कि जाओ की, वे कांगलान, ब्लैक वेनम किंग, ये पर्सनली तीनों सबसे आगे खड़े थे। दसवां दिन भी ये फाइनली आ चुका था और फाइनली किंग की इसकी भी टीम इधर की तरफ बढ़ने लगी थी। जाओ युवान वगैरह भी फील करते हैं कि काफी दूर से एक पावरफुल ऑरा इधर की तरफ बढ़ती हुई आ रही है, यानी पूरे आर्मी की ऑरा थी। जाओ किंग थोड़े इमोशनल थे, ये जाओ युवान से बातें कर रहे थे कि पास में मैं तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं कर पाया, नहीं तो ये सब मैटर आता ही नहीं, तुम्हारा ड्रैगन ब्लेसिंग्स भी तुमसे छीन गया। पर जाओ युवान भी इन्हें समझाता है कि जो होना था वो हो गया, आप कभी भी गलत नहीं थे, आपका एक हाथ भी जा चुका है मुझे प्रोटेक्ट करने में, आप लोग मेरे साथ हो वही मेरे लिए काफ़ी है, और अब टेंशन मत लो, वो सैक्रेड ड्रैगन ब्लेसिंग वो मेरा है, मैं उसे लेके रहूंगा। इधर अब ड्रम की आवाज़ ये बजने लगती और फाइनली की युवान इनके सामने आ चुका था। की युवान अभी भी हंस रहा था और कहता भी है कि यूजलेस जाओ किंग, तुम मुझे सप्रेस करना चाहते हो, सीधा सरेंडर कर दो, सिटी गेट खोल दो, शायद मैं तुम्हें बख्श दूं या एटलीस्ट मारने के बाद तुम्हारा एक रॉयल टॉम यहाँ पे बनवा दूं। अब की युवान को देखकर कांगलांग को भी काफी गुस्सा आता है कि तुम सही में ट्रेटर हो। की युवान देखता है कि सामने में तीन लोग हैं जो कि अल्फा लेवल के एक्सपर्ट हैं, पर इसे फर्क नहीं पड़ता और कहता है कि तुम लोग मेरा कॉन्फिडेंस जानना चाहते हो ना कि मैं यहाँ पर तुम तीनों के रहते हुए कैसे आया। और ये कहता है माय ओल्ड फ्रेंड्स, कृपया बाहर आ जाओ। और जैसे कि युवान ये बोलता है, इसके पीछे से छह लोग जो कि अल्फा लेवल के एक्सपर्ट्स थे वो बाहर निकलते हैं। अब इन्हें देखकर जाओ सिटी के जो कमांडर्स वगैरह थे ये भी थोड़ा सा सकपका से जाते कि सामने ये लोग तीन हैं और अपोनेंट में सात लोग किंग की को लेकर, और ये सभी सपोर्ट वो एम्पायर ने दिया था। जाओ किंग इनमें से एक एक को पहचानते थे क्योंकि जब इनके क्लैन के साथ धोखा हुआ था तो यही छह लोग थे जो कि पहले इन्हीं के साथ रहते थे और वो वो एम्पायर में जाके मिल गए थे, जैसे कि जाओ टियान लुन, लिन नियान, वांग काओटियान, ये सभी को जाओ किंग जानते थे और एक हेटरेट इनके चेहरे पे देखा जा सकता था। कांगलांग भी कहते हैं यार ये छह दल्ले ये आ ही गए आखिर में। इन सभी को वो एम्पायर ने अलग अलग स्टेट दे करके किंग बना दिया था। और इनमें से एक बंदा कहता भी है कि जाओ किंग देखो बात वैसी नहीं है, वो एम्पायर अभी भी पीछे खड़ा है, मतलब वो तुमसे जो बोले थे कि सौ साल तक तुम पे अटैक नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे, हम एक अलग कंट्री के लोग हैं, हमें उन्होंने किंग बना दिया तो अब हम अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। कि युवान भी इस समय जाओ किंग की तरफ देखकर स्माइल कर रहा था और फिर से कहते हैं कि जाओ किंग मैं तुम्हें आधा दिन का समय देता हूँ, सरेंडर कर दो, तुम्हारे लोग तो एटलीस्ट बच जाएंगे। स्टोरी को यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर शाम में एक नए Video के साथ।